दोस्तो आज Nexon EV Max इंडन मार्केट में लॉंच हो चुका है कमपनी इसको टोटल दो भेडेंट में लॉंच किया है पहले बाला है एक्सजेट प्लास और दूसरा बाला है एक्सजेट प्लास लगजड़ी और आजके इस भीडियो में मैं आप लोगों को बताने बाला हूँ एक्सजेट प्लास में आपको क्या फीचर मिलेगा और इसके लिए आपको कितना चुकाना पड़ेगा एक सोरूम तो चलिए सुरू करते है आजके इस भीडियो को तो नेक्सजोन इभी मैक्स एक्सजेट प्लास मॉडल में आपको पहला जो फीचर मिलेगा वो होगा 40.5 किलोवाट आवार का बैटरी पैक जो सिंगल चार्ज में 437 किलोमीटर की रेंज देगी यार याई कलेंड ये रेंज आपको प्रैक्टिकल नहीं मिलेगी आपको लगभग सारे 300 से लेकर लगभग 380 किलोमीटर का प्रैक्टिकल रेंज मिल जाएगा जो आपको छोटी बैटरी पैक में नहीं मिल रहा था मतलब range anxiety आपका खतम हो जाएगा अगर आप इस product को purchase करते हो Number 2, आप आपको Nexon EV में एक big size motor भी देखने को मिलेगी जो ज्यादा power आपको generate करके देगी पीछले model से पीछले model में आपको 127 bhp का power मिल रहा था लेकिन अब जो नया model आ रहा है इसमें आपको 141 bhp का power और 250 nm का pick torque देखने को मिलेगा मतलब power और torque भी बढ़ गया है और battery pack भी बढ़ गया है इसका अलबा आपको देखने को मिलेगा multi mode regeneration टोटल 4 टाइप का regeneration braking आपको Nexon EV max में देखने को मिल जाएगा इसका अलबा safety feature की बात करें जो standard मिलेगा तो बो होगा all four disc brake, electronic stability control with IV BAC, electronic parking brake with auto hold ये सभी safety feature आपको standard मिलेबाला है Nexon के सभी variant में मतलब XZ plus और XZ plus luxury तोटों में ही comfort feature की बात करें तो XZ plus में आपको मिलेगा multi drive modes जो आपको normal Nexon में भी देखने को मिलता है तो बो ही multi drive modes आपको Nexon EV max में भी देखने को मिलेगा इसका अलबा आपको मिलेगा wireless smartphone charger, jeweled control knob और cruise control अगर charging option की बात करें तो company total दो टाइब के charger आपको offer कर रहा है एक है 3.3 kilowatt की जबकि दूसरी है 7.2 kilowatt की अब prices के बार में मैं आपको बता देता हूँ अगर आप लोग Nexon EV max के XZ plus model को 3.3 kilowatt charger के साथ खरीते हो तो उसके लिए आपको एक सोरूम के तोर पा चुकाना पड़ेगा 17.74 लाक रुपे लेकिन अगर आप लोग 7.2 kilowatt AC fast charger के साथ XZ plus model को purchase करते हो तो उसके लिए आपको चुकाना पड़ेगा 18.24 लाक रुपे मतलब आपको पच्छास हजा रुपे एक्स्टा चुकाना पड़ेगा सीफ चार्जार के उपर तो दोस्तो ये तब वीडियो नेक्स वन इफी मैक्स XZ plus भेडेंट के उपर आपको इस भेडेंट में क्या फीचर मिलेगा और प्राइस पंड कितना रहेगा वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में